हेलो फ्रेंड, नीटिंग डिज़ाइन में देखिए प्यारा सा टू कलर की डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी हमारी ये डिज़ाइन है। आप इसे किसी भी sweater में, jacket पे, cardigan पे कहीं भी बना सकते हैं और door mat बनाना चाहते हैं तब भी ये दो रंग का नमूना बहुत ही खूबसूरत लगेगा। तो आइए आज के वीडियो में हम इस डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। ये देखिए, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें टेन टेन के मल्टीपल फंदे चाहिए, प्लस वन कर देंगे तो ये डिज़ाइन हमारी बिल्कुल सेट हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने टेन के multiple forty plus one, forty one फंदों में मैं ये डिज़ाइन बता रही हूँ। तो आप अपने sweater के हिसाब से, प्रोजेक्ट के हिसाब से बॉर्डर लीजिए, फंदे डालिए और बॉर्डर को बनाइए। और बॉर्डर बनाने के बाद सीधी तरफ से इन सारे फंदों को हमें उल्टा उल्टा ही बिनना है। और ये sweater की डिज़ाइन हमारी सीधी तरफ से भी उल्टी बिनी जाएगी और उल्टी तरफ से भी। तो यहाँ पे मैंने उल्टा उल्टा सीधी तरफ से बिन लिया है और अब बैक साइड से ये डिज़ाइन हमारी स्टार्ट होगी। ये देखिए, रो वन में हम बेस कलर जो मेरा है वो रेड कलर, उसे मैं बना रही हूँ। ये वन टू थ्री फोर और एक फाइव। और अब यहाँ पे मैंने वाइट कलर ले लिया है। ये देखिए, वन हम वाइट से बनाएंगे और फिर हमारा red colour one two three four five six seven eight nine. तो शुरू में हमारे सिर्फ फाइव फंदे रहेंगे, उसके बाद हम वन वाइट और नाइन फंदे रेड के पूरी रो में बनाएंगे। ये देखिए, एक बार और बनाते हैं। वन हमारा वाइट रहेगा और नाइन फंदे रेड के। ये one two three four five six seven eight और एक नाइन। तो वन वाइट और नाइन फंदे रेड के पूरी रो में हम बनाएंगे। और ये देखिए, जब रो की लास्ट में आएंगे तो वन वाइट के बाद फाइव फंदे हमारे रेड के रहेंगे। और ये देखिए, सीधी तरफ से मैं कैसे बनाना है, जो फंदे हमारे रेड कलर के दिख रहे हैं उनको हम रेड से बनाएंगे। ये शुरू के फाइव फंदे रेड हैं और ये भी देखिए उल्टा ही उल्टा हमें बनाना है। और अब यहाँ पे वाइट आया है तो धागे को पीछे करेंगे और इस वाइट वाले धागे को आगे क्रॉस करते हुए एक हम वाइट से बनाएंगे, फिर इसे पीछे करके और रेड वाले को आगे लाएंगे और फिर हमारे नाइन फंदे जो रेड के हैं उन्हें रेड के करना है। तो इस तरह से हर बार सीधी तरफ जब हम आएंगे तो जिस कलर के जो भी फंदे होंगे उन्हें उसी कलर से बनाना है, जो रेड को रेड और वाइट को वाइट। ये देखिए हमारा वाइट आ गया है, तो ये वाइट कर लिया, धागे को पीछे करके फिर रेड वाले फंदे को रेड। तो हर बार हम सीधी तरह से ऐसे ही करेंगे, रेड को रेड और वाइट को वाइट करते हुए पूरी रो को बनाएंगे।
ये देखिए, सीधी तरफ़ से सारे फंदों को मैंने बुन लिया है, रेड को रेड और वाइट को वाइट। और अब हम बैक साइड आ गए हैं तो बैक साइड पे उल्टी तरफ़ से मैं डिज़ाइन बना रही हूँ और वही डिज़ाइन जो है सेम कलर हमारी सीधी तरफ़ से है। तो इन दो रो को मिला के रो वन मैं बता रही हूँ। अब फिर हम रो टू पे आ जाएँगे तो इस पीछे वाली रो बैक साइड और राइट साइड की डिज़ाइन को मिला करके हमारी रो टू बनेगी। तो रो टू में देखिए, पहले हम एक रेड से बनाएँगे और अब यहाँ पे हमारा वाइट कलर आ जाएगा। One, two, three, four, five, six, seven, eight और एक नाइन। तो अब हम वन रेड और नाइन वाइट पूरी रो में बनाएँगे। ये देखिए, one red, nine white, one red, nine white करते हुए आएँगे तो लास्ट वाला एक हमारा रेड कलर रहेगा। और ये देखिए, सीधी तरफ़ से हमने वाइट वाले को फंदे को वाइट और रेड को रेड करते हुए उल्टा उल्टा पूरी रो को बना लिया है। अब हम बैक साइड पे आ गए हैं और ये हमारी रो नंबर थ्री है। वन, टू, थ्री फंदे जो हैं वो रेड के रहेंगे और इसके बाद वाइट कलर से one, two, three, four, five फंदे white, one, two, three, four, five फंदे रेड। तो शुरू में हमारे थ्री फंदे रेड करेंगे, उसके बाद फाइव फंदे वाइट और फाइव रेड हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, एक बार और रिपीट करते हैं। One, two, three, four, five white और फिर फाइव फंदे ही रेड के। तो इस तरह से फाइव वाइट और फाइव रेड करते हुए इस पूरी रो को हमें बनाना है। और ये देखिए, सीधी तरफ़ से मैंने रेड को रेड और वाइट को वाइट करते हुए इस पूरी रो को बना लिया है। ये देखिए, अब हम रो नंबर फोर पे आ गए हैं, जिसमें पहले हमारा रेड कलर आएगा वन, टू, और वाइट कलर से one, two, three, four, five, six, seven हमारे ये वाइट से हो जाएँगे। वन, टू, थ्री फंदे रेड। तो स्टार्टिंग में हम इस दो रेड को छोड़ करके सेवन फंदे वाइट और थ्री रेड हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे।
ये देखिए, सेवन वाइट और three red, seven white, three red, seven white, three red करते हुए आए हैं तो लास्ट में टू फंदे ही हमारे रेड के रहेंगे। और ये देखिए, सीधी तरफ़ से वही रो हमारी बन रही है। इसमें रेड को रेड, वाइट को वाइट, उल्टा उल्टा मैंने बना लिया है। अब फिर हम बैक साइड पे आ जाएँगे। मैं बैक साइड की ही row one two three count कर रही हूँ। तो ये हमारी रो बैक साइड की फाइव है। ये वन टू थ्री फोर फंदे हमारे रेड के हो गए। वन टू थ्री फंदे white, one two three four five six seven हमारे रेड। तो शुरू के ये फोर फंदे हम रेड को रहेंगे, छोड़ देंगे। अब यहाँ से थ्री फंदे वाइट और सेवन फंदे रेड हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, थ्री फंदे white, seven red, three white, seven red, three white, seven red, फिर थ्री वाइट और लास्ट हमारे सिर्फ़ फोर फंदे ही रेड के रहेंगे। और ये देखिए, सीधी तरफ़ से मैंने रेड को रेड, वाइट को वाइट उल्टा उल्टा बनाते हुए कंप्लीट कर लिया है। अब फिर हम बैक साइड पे आ जाएँगे और ये हमारी रो नंबर सिक्स है। इसे भी देखिए, वन टू थ्री फंदे जो हैं वो रेड के रहेंगे और इसके बाद वाइट कलर से one two three four five फंदे white, one two three four five फंदे रेड। तो शुरू में हमारे थ्री फंदे रेड करेंगे, उसके बाद फाइव फंदे वाइट और फाइव रेड हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, five white, five red, five white, five red करते हुए आएँगे तो लास्ट में सिर्फ थ्री फंदे ही हमारे रेड के रहेंगे। और ये देखिए, सीधी तरफ से मैंने वाइट को वाइट और रेड को रेड उल्टा उल्टा बना लिया है। और ये देखिए, अब हम रो नंबर सेवन पे हैं, जिसमें one two three four five फंदे रेड, वन हमारा वाइट और इसके बाद हमारे नाइन फंदे रेड करेंगे। One two three four five six seven eight और एक नाइन। अब हम वन वाइट नाइन फंदे रेड पूरी रो में बनाएँगे। स्टार्टिंग में सिर्फ फाइव फंदे रेड करेंगे और उसके बाद वन वाइट नाइन रेड, फिर वन वाइट नाइन रेड, इस तरह से ये पूरी रो हमारी बनेगी।
ये one, two, three, four, five, six, seven, eight और एक नाइन, फिर हमारा वन वाइट आ जाएगा। ये देखिए one white nine red, one white nine red करते हुए आएंगे तो लास्ट में फाइव फंदे हमारे रेड के रहेंगे। और ये देखिए सीधी तरफ से मैंने इन सारे रेड को रेड, वाइट को वाइट कलर करते हुए बना लिया है। ये देखिए रो नंबर एट, जिसमें one two three four five हमारे रेड से, वन हमारा वाइट। इस पहले रेड को छोड़ करके फोर रेड वन वाइट हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए one two three four red और वन वाइट। फिर हमारे फोर फंदे रेड के, टू हो गए, थ्री फोर और वन वाइट। तो इस तरह से शुरू में हमारे फाइव फंदे रहेंगे और उसके बाद one white four red, one white four red हम पूरी रो बनाएंगे। ये देखिए वन वाइट फोर रेड करते हुए आएंगे तो लास्ट में हमारे वन वाइट के बाद फाइव फंदे जो हैं वो रेड के रहेंगे। और ये देखिए सीधी तरफ से फिर रेड को रेड और वाइट को वाइट करते हुए इस पूरी रो को बनाया। और ये हमारी बैक साइड की रो नंबर नाइन आ गई, जिसमें वन हम वाइट करेंगे और नाइन फंदे फिर हमारे रेड के। One two three four five six seven eight और एक नाइन। अब हम वन वाइट नाइन रेड पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए one white nine red, one white nine red करते हुए आएंगे तो लास्ट वाला एक हमारा वाइट कलर रहेगा। और ये देखिए सीधी तरफ से हमने वाइट को वाइट और रेड को रेड कर लिया। तो रो एट तक हमारी ये डिज़ाइन बन गई है और रो नाइन मैंने स्टार्ट कर दी है। तो ये दो डिज़ाइनों के बीच में यही डिज़ाइन अब हमारी यहाँ बनेगी और ये वाली डिज़ाइन अब यहाँ बनेगी। तो ये भी मैं पूरा आपको बना करके दिखाती हूँ। तो ये हमारी अब रो नंबर टेन हो जाएगी। और रो नंबर टेन में देखिए one two three four five हमारे वाइट हो जाएंगे, वन रेड। अब यहाँ वाइट कलर से one two three four five six seven एट और एक नाइन। तो शुरू में सिर्फ़ फाइव फंदे हमारे वाइट के रहेंगे और उसके बाद वन रेड नाइन वाइट हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए, one red nine white, one red nine white करते आएँगे तो लास्ट में हमारे फाइव फंदे वाइट के। जैसे शुरू में हमारे फाइव फंदे वाइट के थे तो लास्ट में भी हमारे फाइव वाइट। और ये देखिए सीधी तरफ़ से भी मैंने रेड को रेड और वाइट को वाइट कलर कर लिया तो हमारी डिज़ाइन इस तरह से ये दिख रही है। अब फिर हम बैक साइड पे आ जाएँगे और ये हमारी रो नंबर इलेवन हो जाएगी। और इसमें भी देखिए स्टार्टिंग में हमारे थ्री फंदे वाइट के, वन टू थ्री फंदे वाइट और इसके बाद फाइव फंदे red, one two three four five red और फाइव फंदे ही वाइट के, वन टू थ्री फोर और एक फाइव। तो शुरू के ये तीन फंदों को छोड़ करके फाइव फंदे रेड और फाइव फंदे वाइट हम पूरी रो में रिपीट करेंगे। ये देखिए रो नंबर ट्वेल्व जिसमें वन टू थ्री फोर फंदे वाइट, अब हमारा रेड, वन टू थ्री फंदे रेड, अब वाइट कलर से one two three four five six और एक सेवन। तो स्टार्टिंग में फोर फंदे हमारे वाइट के रहेंगे और उसके बाद हम थ्री फंदे रेड और सेवन फंदे जो वाइट के पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए थ्री फंदे red, seven white, three red, seven white करते आएँगे तो लास्ट में हमारे फोर फंदे वाइट के रहेंगे। और ये देखिए सीधी तरफ़ से हमने रेड को रेड और वाइट को वाइट उल्टा उल्टा बना लिया है। ये देखिए रो नंबर थर्टीन जिसमें वन टू फंदे वाइट और अब हमारा red colour one two three four five six seven हमारे ये रेड से हो गए। वन टू थ्री फंदे वाइट। तो शुरू के दो फंदे वाइट को छोड़ करके अब हम सेवन फंदे रेड, थ्री फंदे वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए रो फोर्टीन में हमें वाइट कलर से वन टू थ्री फंदे वाइट और अब यहाँ से डिज़ाइन स्टार्ट है। One two three four five फंदे रेड, One, two, three, four, five हमारे वाइट। तो इस थ्री फंदे को छोड़कर अब हम फाइव रेड फाइव वाइट पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, अब हम बैक साइड की रो फिफ्टीन पे आ गए हैं, जिसमें वन हम वाइट से करेंगे और अब हमारा red colour one, two, three, four, five, six, seven, eight और एक नाइन। अब ये देखिए, वन वाइट और नाइन फंदे जो हमारे रेड के हैं, इसे ही हम पूरी रो में बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, रो फिफ्टीन तक हमारी डिज़ाइन ये इस तरह से कितनी प्यारी सी बन के तैयार हो चुकी है। अब हम रो नंबर सिक्सटीन पे हैं और जिसमें देखिए वन हम वाइट से करेंगे और अब हमारा red colour one, two, three, four फंदे रेड। अब इसे ही हमें पूरी रो में बार बार रिपीट करना है। वन हमें वाइट से करना है और फोर फंदे red, one, two, three, four, फिर वन वाइट और फोर फंदे हमारे रेड। तो इस तरह से इस पूरी रो को हम कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, one white, four red, one white, four red करते आएंगे तो लास्ट में वन हमारा वाइट का रहेगा। और सीधी तरफ से भी रो सिक्सटीन को मैंने रेड को रेड और वाइट को वाइट बना लिया। तो इस तरह से ये देखिए हमारी कितनी खूबसूरत ये डिज़ाइन बन गई। एक ये दो डिज़ाइन है और इस दो डिज़ाइन के बीच में हमारा ये एक बना है। तो इस तरह से अब हमारी ये दोनों लाइन मिला करके एक डिज़ाइन बनकर तैयार हो गई। अब इसके बाद फिर हम रो नंबर वन से लेकर रो नंबर सिक्सटीन तक की डिज़ाइन को बार बार रिपीट करेंगे तो देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरह से बन के आएगी। ये देखिए हमारी डिज़ाइन इस तरह से ये बन के आई है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारी सी डिज़ाइन। मेरा वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए कि ये डिज़ाइन आपको कैसी लगी। Thank you.